Hello students, good evening. Welcome to our YouTube channel. My name is Abhinav Joshi. I hope you are all doing good. Students, इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है हमारी पूरे वीक की सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है। इसमें हम क्या डिस्कस करेंगे, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मे से लेके ट्वेंटी एट्थ ऑफ मे, मतलब कि पिछले सैटरडे से लेके इस फ्राइडे तक पूरा ये जो हफ्ता था हम इसको यहाँ पर रिवाइज करेंगे। रिवीजन का जो मेन तरीका होगा वो रहेगा क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में, ठीक है। तो पिछले सैटरडे से लेके फ्राइडे तक, मतलब आज तक, ठीक है, क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में पूरा हफ्ता हम यहाँ पर रिवाइज करने जा रहे हैं। सारे important questions current affairs category के, सोशल स्टडीज़ कैटेगरी के, उसके अलावा स्टैटिक कैटेगरी के, फाइनेंस कैटेगरी के, सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर अच्छे से रिवाइज करेंगे। एक बार स्टूडेंट्स मैं चेक कर लेता हूँ क्लास की ऑडियो वीडियो यहाँ पर क्लियर आ रही है, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं क्लास की ऑडियो वीडियो में, तो एक बार मैं जल्दी से यहाँ पर देख लेता हूँ। तो मेरी तरफ से तो स्टूडेंट्स क्लास की ऑडियो वीडियो बिल्कुल क्लियर है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो शुरू करते हैं इस क्लास को ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मे से ट्वेंटी एट्थ ऑफ मे के बीच के सारे जो Current affairs उनको रिवाइज करेंगे क्वेश्चन आंसर्स फॉर्मेट में। ये क्लास में हम लोग टोटल छः पार्ट्स रखेंगे, सिक्स पार्ट्स में क्लास होगी, हर पार्ट में मिनिमम बारह क्वेश्चन है, कुछ में बारह से ज़्यादा भी होंगे, ठीक है। तो कुछ हम यहाँ पर सेवेंटी से ज़्यादा क्वेश्चंस को रिवाइज करने वाले हैं। Hello Harmanjot, good evening, welcome. ठीक है स्टूडेंट्स, तो क्लास को शुरू करें उससे पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन मैं अपने बारे में बता दूं। मेरा नाम है Abhinav Joshi. तीन साल से भी ज़्यादा टाइम से मैं स्टूडेंट्स को करंट अफेयर्स, स्टैटिक अफेयर्स और बैंकिंग अफेयर्स की तैयारी करवा रहा हूँ वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। थोड़ी हम बात कर लेते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के बारे में। अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे नाइनटीन्थ ऑफ मे से नए बैचेस शुरू कर दिए गए हैं। हमारी कंट्री का बेस्ट प्लेटफॉर्म अगर आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी करना चाहो, कंट्री के बेस्ट एजुकेटर्स आपको यहाँ पर पढ़ाते हैं। बहुत सारे बैचेस आप लोग के लिए क्रिएट कर दिए गए हैं। एस बी आई क्लर्क का बैच बना दिया गया, सी ई टी का बैच बना दिया गया, एस बी आई पी ओ का बैच आपके लिए बना दिया गया और वो सारे बैचेज जो आने वाले एग्जाम में आपकी मदद करेंगे उनको यहाँ क्रिएट कर दिया गया। Hello Harman, good evening. उसके बाद स्टूडेंट्स आपको मैं बता दूं अनअकैडमी कॉम्बैट के बारे में, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप टेस्ट है जो हर संडे को होता है। आप सिंपली अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जाओ, कॉम्बैट पे जाके क्लिक करो, अगर Referral Code मांगा जाए तो A B H I referral code डाल दो और आप इस टेस्ट को यहाँ पर दे पाओगे, ठीक है। बहुत तरह के आपके लिए यहाँ पर बहुत तरह के प्राइजेस अवार्ड्स भी रखेंगे, आप इनको यहाँ पर जीत भी सकते हो। उसके बाद स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि एक आपके लिए और ऑफर है, बैंक अल्टीमेट टेस्ट ऑफर, जिसमें हंड्रेड फुल लेंथ मॉक्स आपके लिए रखेंगे। वैसे इनकी कॉस्ट रुपीज़ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, अगर आप एक साल या उससे ज़्यादा ली कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करते हो उसके साथ आपको ये फ्रीली अवेलेबल हो जाएंगे। एक इसी तरह का और ऑफर है, स्पेशल इंट्रोडक्टरी ऑफर, 99% तक ऑफ होगा आपको R B I NABARD phase two subscription में अगर आप बैंक एग्जाम्स कॉम्बो को परचेज करते हो। ठीक है students, we are all ready and we are all set for the class and let's crack it. आपको मैं बता दूं, अगर आप ये क्लास की PDF डाउनलोड करना चाहो तो PDF आपको मिलेगी wifi study bank exam Telegram channel से, तो ये टेलीग्राम चैनल से आपको क्लास की PDF अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम लोग यहाँ पर सिक्स पार्ट्स में इस क्वेश्चन को, इस पूरी क्लास को रखेंगे। हर एक पार्ट में मिनिमम बारह क्वेश्चन है, ठीक है। तो सेवेंटी, मिनिमम सेवेंटी से तो वैसे ज़्यादा ही क्वेश्चन हम यहाँ पर इस क्लास में कंडक्ट करने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन को अटेंड करना है, आपको ऑडियो वीडियो में कोई प्रॉब्लम है या फिर आपको कोई डाउट है, इन सब चीज़ों के लिए आप यहाँ पर जो लाइव चैट का ऑप्शन है इसको यूज़ कर सकते हो। मैं आप लोगों की लाइव चैट को रेगुलरली चेक कर रहा हूँ, वहाँ पर मैं आपको बता पाऊँगा कि आप सही अटेंड कर रहे हो, गलत कर रहे हो या फिर कोई भी आपका डाउट होगा, ठीक है। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स इस क्लास को। पार्ट वन का question number one, static affairs category आप लोगों के सामने। For which game Tiger Woods is famous? Tiger Woods असल में किस गेम से जुड़े हुए हैं? फुटबॉल, हॉकी, गोल्फ या फिर पोलो। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। टाइगर वुड्स जुड़े हुए हैं असल में किस गेम के साथ, आपको यहाँ पर यह बताना है। फुटबॉल, हॉकी, गोल्फ या फिर पोलो। स्टूडेंट्स कोई भी आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, कोई डाउट है, कोई आपको ऑडियो वीडियो में दिक्कत आ रही है, वैसे मैं एक बार वीडियो वीडियो तो मैंने देख लिया, ऑडियो भी मैं देख लेता हूँ। स्टूडेंट्स कोई भी आप, ठीक है, तो मेरी तरफ से तो ऑडियो वीडियो दोनों बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। तो कोई भी आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कोई डाउट है, ऑडियो वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, उसके लिए आप लाइव चैट ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। हरमन ने सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया इस क्वेश्चन का सही आंसर। हरमन कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, मतलब गोल्फ होना चाहिए, ठीक है। तो इसका बिल्कुल सही आंसर है गोल्फ। टाइगर वुड्स एक बहुत ही फेमस गोल्फ प्लेयर है, मैं आपको दिखा देता हूँ एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो टाइगर वुड्स ये एक अमेरिकन गोल्फ प्लेयर है, ठीक है। रिसेंटली बहुत न्यूज़ में भी थे क्योंकि इनका एक रोड एक्सीडेंट हो गया था, उसमें इनको कुछ इंजरीज आई, पर वैसे ये ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का। सरिस्का टाइगर रिजर्व सिचुएटेड है इंडिया के किस स्टेट में? कहाँ पर आपको मिलेगा सरिस्का टाइगर रिजर्व? गुजरात, छत्तीसगढ़, तेलंगाना या राजस्थान। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की लाइव चैट ऑप्शन में। Sariska tiger reserve is situated in which of the following state of India? Gujarat, Chhattisgarh, Telangana या फिर राजस्थान। आप यहाँ पर लाइव चैट ऑप्शन में अटेम्प्ट कर सकते हो। तो हरमन अटेम्प्ट कर रहे हैं, हरमन के हिसाब से इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि राजस्थान। मैं आपको इसका बिल्कुल सही आंसर बताता हूँ जो कि है ऑप्शन नंबर डी राजस्थान, ठीक है। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व आपको कहाँ पर मिलेगा? ये एक वाइल्ड लाइफ रिजर्व है जो कि आपको मिलेगा राजस्थान, ठीक है, ठीक है। और इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1992 के अंदर। चलते हैं हम अपने थर्ड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी आपसे पूछा रहा है, when is the United Nations recognise International Tea Day observed? International Tea Day को रिसेंटली ऑब्जर्व किया गया था कब? Twentieth of May, nineteenth of May, twenty first of May या फिर एटीन्थ ऑफ मे। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Recently United Nations recognise International Tea Day कब मनाया गया था? बीस, उन्नीस, इक्कीस या फिर अठारह मई। तो आप में से किसी ने अभी तक इसको अटेम्प्ट नहीं किया। इसका जो सही आंसर है वो है option number C, twenty first of May को ऑब्जर्व किया जाता है यहाँ पर इंटरनेशनल टी डे। बिल्कुल सही हरमन, आप बिल्कुल सही अटेम्प्ट करो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। और 2019 से ही हमने असल में इंटरनेशनल टी डे को ऑब्जर्व करना शुरू किया है, बिल्कुल सही।
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन है, एक कंपनी है उसका नाम है ई वाई, ठीक है, अर्न्स्ट एंड यंग। तो उन्होंने ना यहाँ पर एक renewable energy country attractiveness index R E C E I, ठीक है, इसको रिलीज़ किया था। इसमें दुनिया में जो कंट्री यहाँ पर रिन्यूएबल फॉर्म ऑफ एनर्जी की तरफ जा रही है, नॉन रिन्यूएबल फॉर्म मतलब कोयला, पेट्रोलियम, इन सबको छोड़ के जो शिफ्ट करी उनकी रैंकिंग लेकर आए थे। तो आपको बताना है कि यहाँ पर इंडिया का क्या रैंक था, फोर्थ, सेकंड, फर्स्ट या फिर third. What is the rank of India in the fifty seventh E Y renewable energy country attractiveness index for 2020, fourth, second, first या फिर थर्ड। तो हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि थर्ड। अगर आप में से और कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। इसका जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि इंडिया का रैंक था तीसरा, ठीक है। तो बाकी जो कंट्रीज है उनके रैंक बताता हूँ। यूएसए नंबर वन पे रहा, सेकंड पे चाइना और थर्ड पे इंडिया, ठीक है। तो ये जो तीनों कंट्रीज है इस टाइम पे सबसे ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है, सबसे ज़्यादा जोर लगा रही है यहाँ पर रिन्यूएबल फॉर्म ऑफ एनर्जी पे शिफ्ट करने का, ठीक है। और इन्हीं को ज़रूरी भी है क्योंकि इनका पोल्यूशन सबसे ज़्यादा दुनिया में। फिफ्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी, आपसे पूछा रहा है name the winner of 2020 millennium technology prize. 2020 का मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज किसको मिला, उसके विनर्स का नाम बताना है। रॉबर्ट लैंगर या फिर Linus Torvalds, Tim Berners Lee and Tuomo Tuomo Suntola, Shankar Balasubramanian and David Kellerman या फिर रिचर्ड फ्रेंड एंड शिनाक यमस्का, ठीक है। इनमें से किसको 2020 का मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज दिया गया है? हरमन अटेम्प्ट कर दिया, हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, मतलब शंकर बालासुब्रमण्यन और डेविड केलमैन, जो कि इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर। आपको एक न्यूज़ आर्टिकल भी दिखा देता हूँ। तो Indian origin chemist among tech Nobel prize winner for revolutionary DN technology, ठीक है। तो जो प्राइज़ है ना मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज, ये प्राइज असल में दिया जाता है कंट्री की तरह जिसका नाम है फिनलैंड। फिनलैंड इस प्राइज़ को अवार्ड करती है और जो फिनलैंड के प्रेसिडेंट है वो इस अवार्ड को देते हैं हर दो साल में एक बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन है, when is the world meteorology day, ठीक है। यहाँ पर एक मेट्रोलॉजी होता है, एक मेट्रोलॉजी होता है, इसमें फ़र्क होता है, आपको समझाता हूँ। वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? जो मेट्रोलॉजी होता है ये मेजरमेंट्स और यूनिट से रिलेटेड होता है। आप देखो यहाँ पर एक, शायद इसको क्या बोलते थे, ये एक वर्नियर कैलिपर है, हाँ। तो आपसे पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब होता है, twenty first of May, twentieth May, eighteenth May या फिर नाइनटीन्थ मई। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने की। हरमन ने अटैम्प्ट कर दिया, हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी, मतलब ट्वेंटियथ मई। और अगर कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकता है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, मतलब ट्वेंटियथ मई, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे, ठीक है, इसको ऑब्जर्व किया जाता है हर साल ट्वेंटियथ मई। और एक होता है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे, ये वो वेदर फोरकास्टिंग और जो जैसे इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट उस सबसे जुड़ा हुआ है, ये होता है ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को। तो एक ट्वेंटियथ मई, एक ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च, ठीक है। आगे चलते हैं।
Seventh question, name the Indian choreographer who has won the prestigious world choreography award 2020। दिए गए ऑप्शन में से वो कौन से इंडियन कोरियोग्राफर हैं जिनको वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 दिया गया है? टेरेंस लुइस, सुरेश मुकुंद, धर्मेश येलांडे या फिर रेमो डिसूजा। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की लाइव चैट ऑप्शन के अंदर। Hello Aditi, welcome, good evening. तो अदिति बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि सुरेश मुकुंद। हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, मतलब सुरेश मुकुंद। और सुरेश मुकुंद इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर। आपको दिखा देता हूँ एक news article, Suresh Mukund becomes first Indian to win annual world choreography award 2020। बिल्कुल सही। एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है which day of the year is marked as the national anti terrorism day in India. तो national anti terrorism day India में कब ऑब्जर्व किया जाता है? Twenty first of May, nineteenth of May, twentieth May या फिर एटीन्थ ऑफ मे। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, which day of the year is marked as the national anti terrorism day in India. इक्कीस, उन्नीस, बीस या फिर अठारह। तो मैं देख रहा हूँ हरमन अटेम्प्ट करें इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ट्वेंटी ऑफ मे। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number A, twenty first of May, इक्कीस में, ठीक है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ। तो नेशनल एंटी टेररिज्म डे हर साल होता है इक्कीस मई को, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई को क्या होती है, ये असल में डेथ एनिवर्सरी होती है हमारी कंट्री के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी की। इनको असेसिनेट किया गया था, तो इनकी डेथ एनिवर्सरी पर हर साल हम लोग नेशनल एंटी टेररिज्म डे को ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है। नाइन्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सोशल स्टडीज़ का। Production of chlorofluorocarbon gas which is propose to be ban in India is use in which of the following domestic products. आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सी एफ सी गैस जो कि इंडिया में वैसे बैन है, इसको किस सेक्टर में, किस प्रोडक्ट्स में यूज़ किया जाता था? क्या ये टेलीविजन प्रोडक्ट्स में यूज़ होती थी, रेफ्रिजरेटर प्रोडक्ट्स में, ट्यूबलाइट में या फिर कुकिंग गैस में? Production of C F C gas which is propose to be ban in India is use in which of the following domestic products. तो हरमन ने अटेम्प्ट कर दिया। हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि रेफ्रिजरेटर। और अगर कोई आप में से अटेम्प्ट करना चाहे तो इस क्वेश्चन को जल्दी से अटेम्प्ट कर सकता है। इसका बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, रेफ्रिजरेशन। या फिर बाकी आपको सेक्टर्स बताता हूँ, जो डिओड्रेंट्स होते हैं, कैंस होते हैं, उन इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। रेफ्रिजरेशन इंडस्ट्री में तो किया ही जाता है। उसके अलावा जो फायर हाइड्रेंट्स होते थे वहाँ पर भी सी एफ सी को यूज़ किया जाता था। पर सी एफ सी के थ्रू होता क्या था, ओजोन, ओजोन डिप्लीशन होती थी, ठीक है। और ओजोन डिप्लीशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी इसको रोकना, तो पूरी दुनिया ने मिलकर यहाँ पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन करी ताकि जो ओजोन की डिप्लीशन थी इसको रोका जा सके, ठीक है, बिल्कुल सही। चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन पे, इसको डिस्कस कर लेते हैं। दसवां क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सोशल स्टडीज़ का। आपसे पूछा रहा है बैलून्स आर फिल्ड विद, जो छोटे बच्चों को एक बैलून दिया जाता है, ठीक है, गुब्बारा जो दिया जाता है उसके अंदर एक गैस भरी जाती है जिसके थ्रू वो थोड़ा सा हमेशा फ्लोट करे हवा में, ठीक है। तो ये कौन सी गैस होती है? नाइट्रोजन, हीलियम, ऑक्सीजन या फिर आर्गन। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Balloons are filled with nitrogen, helium, oxygen या फिर आर्गन। तो हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि हीलियम। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो इस क्वेश्चन को जल्दी से अटेम्प्ट कर सकता है। Balloons are filled with nitrogen, helium, oxygen या फिर आर्गन। इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है, बिल्कुल सही आप बता रहे हो Harman, option number B helium इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है, ठीक है। तो हीलियम गैस होती है जो बैलून्स में भरी जाती है जिसकी वजह से वो थोड़ा फ्लोट करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फाइनेंस कैटेगरी का, ये यहाँ पर इंश्योरेंस सेक्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है। According to S and P global market intelligence data, dash country is the second largest insurance technology market in Asia Pacific, ठीक है। तो एशिया पैसिफिक के दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी इंश्योरेंस टेक्नोलॉजी मार्केट कौन सी है? चाइना, इंडिया, सिंगापुर या वियतनाम। तो ये इजी क्वेश्चन है, आपको पता है एशिया पैसिफिक में चाइना भी है, इंडिया भी है, जापान भी है, सिंगापुर, सारी कंट्रीज आ जाती है। तो दूसरे नंबर पे आपके हिसाब से कौन होगा यहाँ पर? हरमन बोले इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि सिंगापुर। देखो इसका सही आंसर है इंश्योरेंस की मार्केट है तो ये तो सिंपली लोगों के नंबर से जुड़ती है। तो एशिया मतलब एशिया पैसिफिक की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री और दुनिया की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री है चाइना, वो यहाँ पर नंबर वन पे, इंडिया सेकंड पॉपुलेटेड कंट्री और इंडिया यहाँ पर नंबर टू पे, ठीक है। आप देख सकते हो India second largest insurtech market in APAC, APAC मतलब एशिया पैसिफिक। चलते हैं अपने फर्स्ट पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे। तो part one question number last है, ये ट्वेल्थ क्वेश्चन फाइनेंस कैटेगरी आपसे पूछा रहा है। What is the base year fixed for calculating the wholesale price index in India? तो डब्ल्यू पी आई या फिर होलसेल प्राइस इंडेक्स को एक बेस ईयर दिया गया, वो कौन सा है? 2011-12, 2014-15, 2012-14 या फिर 2016। देखो स्टूडेंट, जैसे डब्ल्यू पी आई वो होलसेल प्राइस इंडेक्स के लिए एक बेस ईयर होता है ना, जी डी पी के लिए कोई बेस ईयर नहीं होता। जी डी पी में सिंपल रूल है, अगर 2020-21 की जी डी पी कंपेयर करनी है तो 2019-20 से करो, और अगर 2019-20 की करनी है तो 2018-19 से करो, ठीक है। हमेशा पिछले साल से की जाती है। तो हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए 2011-12, जो कि इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर 2011 एंड 12। ठीक है स्टूडेंट, शुरू करते हैं अपना सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट का क्वेश्चन नंबर वन हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का। Where is the headquarters of the Geological Survey of India located? Geological Survey of India के हेडक्वार्टर्स आपको कहाँ पर मिलेंगे? मुंबई, हैदराबाद, न्यू दिल्ली या फिर कोलकाता। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Where is the headquarters of Geological Survey of India located? Mumbai, Hyderabad, New Delhi या फिर कोलकाता।
ठीक है, तो अभी तक ठीक है, हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब न्यू दिल्ली। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। कहाँ पर है headquarters geological survey of India के? मुंबई, हैदराबाद, न्यू दिल्ली या फिर कोलकाता? इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी कोलकाता। ठीक है, तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल कोलकाता में आपको हेडक्वार्टर्स मिलेगा ज्योलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। तो geological survey of India founder थे इसके थॉमस ओल्डहैम। इसको फाउंड किया गया था 1851 में, ठीक है, और हेडक्वार्टर्स मिलेंगे कोलकाता वेस्ट बंगाल के अंदर, और ये काम करता है under the survey of India. चलते अपने पार्ट टू के सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का। The council of scientific and industrial research, जिसको सी एस I R ज़्यादा नाम से बोला जाता है, ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है, मतलब ये अपने डिसीजन खुद लेती है और लार्जेस्ट रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है हमारी कंट्री की। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ है? सिंपली आपसे सी एस I R के हेडक्वार्टर्स पूछे जा रहे हैं। न्यू दिल्ली, पुणे, कोलकाता या बेंगलुरु। आपको बताना है कि C S I R council of scientific and industrial research के हेडक्वार्टर्स है कहाँ पर? न्यू दिल्ली, पुणे, कोलकाता या फिर बेंगलुरु। तो हरमन ने अटेम्प्ट कर दिया। सबसे पहले हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी मतलब पुणे। बाकी लोग भी कोशिश करो कि सी एस I R के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है आप यहाँ पर लाइव चैट ऑप्शन में इसको अटेम्प्ट कर सकते हो। मैं आप लोगों की लाइव चैट को रेगुलरली चेक कर रहा हूँ। इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number A New Delhi. तो सी एस I R के हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यू दिल्ली में। Council of scientific and industrial research काम करता है under the ministry of science and technology के अंदर। ठीक है, इसको बनाया गया था 1942 में और इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे न्यू दिल्ली में, पर इनकी लेबोरेटरीज आपको पूरी कंट्री में मिलेंगी। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी आपसे पूछा रहा है the tentative list of UNESCO. UNESCO मतलब United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. तो यूनेस्को की जो टेंटेटिव लिस्ट है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की, उसमें अब टोटल 48 साइट्स हैं इंडिया की तरफ से। तो मई 2021 में कितनी साइट्स ऐड होगी इंडिया की तरफ से in the tentative list of UNESCO? मतलब फाइनल लिस्ट है वो भी ये लोग फाइनल लिस्ट रिलीज करेंगे, पर ये जो छः जो जगहें ऐड हो चुकी हैं, सॉरी मैंने आपको आंसर बता दिया, I am very sorry. तो इसका सही आंसर क्या था? इसका सही आंसर था सिक्स। ठीक है, तो वैसे आप लोगों ने अटेम्प्ट चलो सही कर ही दिया था हरमन और अदिति। तो टोटल छः साइट्स थी जो इंडिया की तरफ से ऐड हो गई और अब टोटल हमारा 48 पहुंच चुका है, पहले 42 था। ठीक है, तो आप देख सकते हो six Indian places added to the tentative list of UNESCO world heritage site. इसमें वाराणसी के गंगा घाट, महाराष्ट्र का मिलिट्री आर्किटेक्ट, ऐसी बहुत सारी चीज़ें थी जो यहाँ पर ऐड हो चुकी हैं। बिल्कुल सही आदित्य, बिल्कुल सही हरमन। चलते अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। Who among these is the noted environment, environmentalist and leader of Chipko movement who has passed away at the age of 94? तो जिनको आप यहाँ पर देख रहे हो ये काफ़ी फेमस एनवायरमेंटलिस्ट है और एक चिपको मूवमेंट के बहुत बड़े लीडर थे। इनकी डेथ होगी because of COVID nineteen complication at the age of 94। इनका नाम क्या है? मोहन धरिया, चंदी प्रसाद भट्ट, माइक पांडे या फिर सुंदरलाल बहुगुणा। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। हरमन ने, अदिति ने, दोनों ने अटेम्प्ट कर दिया। इसका बिल्कुल सही answer option D Sunderlal Bahuguna.
तो Chipko movement pioneer Sunderlal Bahuguna dies of COVID nineteen at AIIMS Rishikesh, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। Dipcovin is a COVID nineteen antibody detection kit launch by which organisation? तो जो डिपकोवेन है ये असल में कोविड नाइन्टीन की एक एंटीबॉडी डिटेक्शन किट है, ठीक है। इसके थ्रू आप ये पता लगा सकते हो कि क्या आपकी बॉडी को कोविड नाइन्टीन हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। इसको रिसेंटली लॉन्च किसने किया है? D R D O, I C M R, I I T Madras या फिर इंडियन नेवी। तो जितना मैं देख रहा हूँ फिफ्थ का आंसर हरमन ने बोला ऑप्शन नंबर ए, आदित्य ने बोला ऑप्शन नंबर ए। इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, मतलब D R D O, defence research development organisation. तो D R D O develops COVID nineteen antibody detection kit Dipcovin, बिल्कुल सही। चलते अपने सिक्स क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है who has been appointed as the new president of International Hockey Federation for three years till 2024। International Hockey Federation के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट कर दिए गए 2024 तक, उनकी पिक्चर लगाई गई। इनका नाम क्या है? सुरेश कलमाड़ी, नरेंद्र बत्रा, नारायण रमनचंद्रा या फिर अभय सिंह चौटाला। तो आदित्य बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि नरेंद्र बत्रा। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। क्या है इनका नाम? इनको तीन साल के लिए अपॉइंट कर दिया गया president of International Hockey Federation, या फिर इसको एफ I H भी बोलते हैं। इसकी फ्रेंच फुल फॉर्म होती है फेडरेशन इंटरनेशनल डे हॉकी। तो सिमी बोल रहे हैं इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी, मतलब नरेंद्र बत्रा। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहता है तो जल्दी से कर सकता है। इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी नरेंद्र बत्रा, बिल्कुल सही आदित्य, बिल्कुल सही सिमी, ठीक है। तो आप देख सकते हो नरेंद्र बत्रा को री इलेक्ट कर दिया गया, इससे पहले भी इसी पोजीशन पे इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट, उसके अलावा ये इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के भी प्रेसिडेंट है, ठीक है। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी, आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एच वाई टू डी ये एक न्यू ओशन मॉनिटरिंग सैटेलाइट है, इसको एक कंट्री ने लॉन्च किया ताकि मेरीन डिजास्टर्स, ओशन डिजास्टर्स के बारे में पहले से इंफॉर्मेशन मिल जाए। किस कंट्री ने लॉन्च किया है एच वाई टू डी को? चाइना, जापान, रशिया या फिर इसराइल। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। H Y two D is a new ocean monitoring satellite launch by which country to detect early warning on marine disasters. तो आदित्य बोले ऑप्शन नंबर ए, सिमी बोले ऑप्शन नंबर ए, इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर चाइना। तो रिसेंटली चाइना ने इसको लॉन्च किया था, ठीक है। China successfully launches new ocean observation satellite Haiyang two D, ठीक है। और इस सैटेलाइट का मेन काम क्या है कि अगर मान लो ओशन में कहीं पर लो प्रेशर एरिया बन रहा है, साइक्लोन बन सकता है या फिर सुनामी के चांसेस है, तो ये पहले ही यहाँ पर एक तरह से वार्निंग दे देगा, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, Which team has won the 2020-2021 UEFA Women's Champions League? तो 2020-21 की UEFA Women Champions League को किसने जीता है? ला लीगा, चेल्सिया, बार्सिलोना या फिर एटलीसो मैड्रिड। तो ये सारे के सारे फुटबॉल क्लब्स हैं, इनमें से किसने जीत लिया 2020-21 का UEFA women's champion league? तो जितना मैं देख पा रहा हूँ अदिति अटैम्प्ट करें ऑप्शन नंबर सी मतलब बार्सिलोना। और अगर कोई अटैम्प्ट करना चाहता है तो जल्दी से अटैम्प्ट करो, हरमन या फिर सिमी। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी।
इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो बार्सिलोना फुटबॉल क्लब की बात की जा रही है, आप देख सकते हैं दो हज़ार बीस इक्कीस का UEFA women champions league finals में बार्सिलोना ने फोर जीरो से यहाँ पर चेल्सिया को हरा दिया, ठीक है, बिल्कुल सही। चलते अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा रहा है which of the following metals remain in liquid form under normal condition. Normal condition मतलब रूम कंडीशंस पे। तो रूम कंडीशन में से इनमें से वो कौन सा मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है? रेडियम, जिंक, यूरेनियम या फिर मर्करी। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब कि मर्करी। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब कि मर्करी। और अगर आप में से कोई बताना चाहे इनमें से वो कौन सा मेटल है जो रूम टेम्परेचर पे, रूम कंडीशंस पे यहाँ पर लिक्विड फॉर्म में मिलता है? सिमी बोले option number D mercury. Mercury इसका बिल्कुल ही सही आंसर है, ठीक है। तो इनमें से मर्करी वो मेटल है जो कि रूम कंडीशन पे लिक्विड फॉर्म में हमको मिलता है, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा जा रहा है इनमें से वो कौन सा मेटल है जो पोल्यूट करता है बड़ी सिटी के हवाओं को, मतलब जो इंडस्ट्रियलाइज सिटी है जहाँ पर इंडस्ट्रीज बड़ी बड़ी हैं, जहाँ बहुत सारी गाड़ियाँ चलती हैं, ऐसी सिटी का जो एयर होती है उनको इनमें से कौन सा मेटल है जो पोल्यूट करता है? कॉपर, क्रोमियम, लेड या फिर कैडमियम। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब कि लेड। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब कि लेड। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी मतलब लेड। तो आपको वैसे भी पता होगा जो लेड है ये कार्सिनोजेनिक होता है, मतलब कैंसर कॉजिंग भी होता है, ठीक है। तो ये जो इंडस्ट्रियलाइज सिटीज़ होती है, बड़ी बड़ी सिटीज है जैसे दिल्ली हो गया, उसके अलावा चेन्नई हो गया, उन सब की आपको एटमॉस्फेयर में काफ़ी क्वांटिटी में मिल जाएगा, ठीक है। इलेवेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा फाइनेंस कैटेगरी का। आपसे पूछा रहा है कि इनमें से वो कौन सा बैंक है जिसने एक कोलैबोरेशन करी है हाइपरवर्ज के साथ। ये एक कंपनी है, स्टार्टअप है, ठीक है। ये कोलैबोरेशन के अंदर हाइपरवर्ज इस बैंक को मदद करेगा वीडियो बैंकिंग सॉल्यूशंस में और डिजिटल बैंकिंग सर्विसेज देने में, ठीक है। क्या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये पार्टनरशिप करी है, एचडीएफसी बैंक ने, आईसीआईसीआई बैंक ने या पंजाब नेशनल बैंक ने? मैं आपको बताता हूँ, देखो जिस भी बैंक, जो भी इसका आंसर है उसने यहाँ पर पार्टनरशिप इसलिए करी है क्योंकि अभी रिस्ट्रिक्शंस की वजह से नए कस्टमर्स बैंक आ नहीं सकते, बैंक के एजेंट्स कस्टमर्स को मिल नहीं सकते। तो हाइपरवर्ज इस बैंक को बताएगा कि कैसे आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू या फिर जो नई डिजिटल टेक्नोलॉजी उसके थ्रू नए कस्टमर्स अपने साथ रेज कर सकते हो। तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर अभी तक अटेम्प्ट किया है इसको सिर्फ हरमन ने। हरमन बोले option number A State Bank of India इसका सही आंसर है। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है option number A State Bank of India, बिल्कुल सही हरमन। तो आप देख सकते हो State Bank of India and HyperVerge, ये यूएस बेस्ड एक स्टार्टअप है, इन्होंने पार्टनरशिप की है ताकि ऑनलाइन अकाउंट्स नए खोले जा सके और नए कस्टमर्स को यहाँ जोड़ा जा सके, ठीक है।
चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सेकंड पार्ट के लास्ट क्वेश्चन पे, ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। अभी हमारे इसके अलावा थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स चार पार्ट्स और बाकी बहुत सारे क्वेश्चन अभी और बचे हुए हैं। फाइनेंस का क्वेश्चन है Arundhati Bhattacharya. Arundhati Bhattacharya is related to किस बैंक से जुड़े हुए हैं Arundhati Bhattacharya? ICICI bank, State Bank of India, Corporation Bank या फिर नन ऑफ the above. इनमें से किस बैंक के साथ जुड़े हुए हैं अरुंधति भट्टाचार्य? कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। ICICI bank, State Bank of India, Corporation Bank या फिर नन ऑफ द अबव. सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया हरमन ने। हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और कोई अगर आप में से अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। मैं आपको दिखा देता हूँ इसका आंसर क्या है। इसका बिल्कुल आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो अरुंधति भट्टाचार्य ये अब रिटायर हो चुके हैं इंडियन बैंकर और former chairperson of State Bank of India. ये हमारी कंट्री में पहले वुमेन थे जो चेयरपर्सन बने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के, और 2016 में जो फोर्ब्स है, फोर्ब्स ने इनको twenty fifth most powerful women in the world का भी टाइटल दिया था, ठीक है। तो अरुंधति भट्टाचार्य जुड़े हुए हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट का पहला क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का आप लोगों के सामने। The National Museum of India is located in which city? India के कौन से शहर में है National Museum of India? Ahmedabad, Kolkata, New Delhi या फिर प्रयागराज? कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। आदित्य ने सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया। आदित्य बोले ऑप्शन नंबर सी, मतलब न्यू दिल्ली इसका सही आंसर है। नेशनल म्यूजियम ऑफ इंडिया आपको कहाँ पर मिलेगा? अहमदाबाद, कोलकाता, न्यू दिल्ली या फिर प्रयागराज? तो अभी तक तो आदित्य ने ही अटैम्प्ट किया और आदित्य ने बिल्कुल सही अटैम्प्ट किया। Option number C New Delhi इसका बिल्कुल ही सही आंसर, ठीक है। तो आप देख सकते हो नेशनल म्यूजियम, तो इसको नेशनल म्यूजियम बोलते हैं या फिर नेशनल म्यूजियम ऑफ इंडिया कुछ भी बोल सकते हैं। और इसको फाउंड किया गया था 1949 को। हमारी कंट्री का एक बहुत ही बड़ा और बहुत पुराना म्यूजियम है और ये आपको कहाँ पर मिलेगा? ये आपको मिलेगा न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है। आगे चलते हैं। बिल्कुल सही सिमी, आपने बिल्कुल सही बताया, option number C New Delhi बिल्कुल सही answer. Second question static affairs category question है। बेगमपेट, बेगमपेट एयरपोर्ट ये आपको इंडिया के कौन से शहर में मिलेगा? बेगमपेट एयरपोर्ट मुंबई, हैदराबाद, इंदौर या फिर भुवनेश्वर। तो Begumpet airport is located in which city of India? Mumbai, Hyderabad, Indore या फिर भुवनेश्वर। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। इंडिया की वो कौन सी सिटी है, कौन सा शहर है जहां पर आपको बेगमपेट एयरपोर्ट मिलेगा? मुंबई, हैदराबाद, इंदौर या भुवनेश्वर। अभी तक मेरे हिसाब से तो आप में से किसी ने इसको अटेम्प्ट नहीं किया, तो मैं आपको इसका सही आंसर बताता हूँ। इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी हैदराबाद। तो तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद में आपको मिलेगा बेगमपेट एयरपोर्ट। तो आप देख सकते हो बेगमपेट एयरपोर्ट कहाँ पर मिलेगा, तो बेगमपेट हैदराबाद तेलंगाना, ठीक है। और इसकी ओनर है airports authority of India limited. Third question, question है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। Which state government has launch Sanjeevani Pariyojana? तो संजीवनी परियोजना कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने शुरू की है? स्टूडेंट्स अब ना बड़े सारे क्वेश्चन आएंगे जो स्टेट गवर्नमेंट के इनिशिएटिव से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि चलो बताओ कोरोना में केसेस कितने आए थे, डेथ्स कितनी हुई थी, कौन कौन सी दवाई यूज़ की, नहीं। हाँ, ये पूछा जा सकता है कि चलो बताओ ये स्कीम को कौन सी स्टेट ने शुरू किया था, ठीक है। तो which state government has launch Sanjeevani Pariyojana, Gujarat, Rajasthan, Haryana या फिर मध्य प्रदेश। तो जितना मैं देख पा रहा हूँ अभी तक सिर्फ शायद अदिति ने, हाँ अदिति ने ही अटैम्प्ट किया। अदिति बोले इसका सही आंसर ऑप्शन बी सी मतलब हरियाणा। और अगर आप में से कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर सकता है। क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी सी मतलब हरियाणा। तो हरियाणा स्टेट ने शुरू किया था संजीवनी परियोजना को। आपको दिखा देता हूँ news article, Haryana to launch anti Covid Sanjeevani Pariyojana for quick medical access at home. चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का, which animal will be reintroduced in India after being declared extinct in 1952? इनमें से वो कौन सा एनिमल है, कौन सा जानवर है जो 1952 में डिक्लेयर कर दिया गया था कि इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है, ठीक है, पर इसको फिर से री इंट्रोड्यूस किया जाएगा। Sumatran rhinoceros, pink headed duck, Indian orcus या फिर चीता। तो सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया हरमन ने। हरमन बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब चीता। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब चीता। इस क्वेश्चन का बिल्कुल जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी चीता। तो स्टूडेंट्स देखो, चीता ना हमारी कंट्री में पाया नहीं जाता। आप हो सकता है कभी लेपर्ड के साथ कंफ्यूज कर दो चीता को, ठीक है, वो लेपर्ड होता है, चीता नहीं होता। लेपर्ड की तो अच्छी खासी पॉपुलेशन है। तो आपको न्यूज़ आर्टिकल दिखाता हूँ, cheetah to be reintroduce in India from Africa, ये बताया था मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने। तो वैसे तो हमारी कंट्री में मिलते ही थे, इनके लिए एक अच्छा खासा एनवायरनमेंट हमारी कंट्री में, वो तो ओवर पोचिंग की वजह से, ठीक है, जो लोग इनका शिकार करते थे उसकी वजह से इनका नंबर खत्म हो गया। अब इनको फिर से री इंट्रोड्यूस किया जाएगा और प्रोटेक्टेड एरियाज में रखा जाएगा, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का, आपसे पूछा रहा है वो कौन सी कंट्री है जो बन गई है third nation after Brazil and US जिसने तीन लाख कोविड डेथ्स जहां पर हो चुकी है, ठीक है। तो ये वैसे तो बिल्कुल भी मतलब एक अच्छी न्यूज़ नहीं है, पर आप कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। वो कौन सी कंट्री है ब्राज़ील और यूएस के बाद जहां तीन लाख, सोचो तीन लाख लोगों की डेथ हो चुकी है because of COVID nineteen. UK, India, France या इटली। देखो स्टूडेंट्स, मैं कई बार सोचता हूँ कि पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स कई बार कहानी सुनाते थे कि पहले ऐसी बीमारी होती थी कि पूरा का पूरा गाँव खत्म हो जाता था, तो तब हम ऐसे सोचते थे कि ये चीज़ अब तो कभी नहीं हो सकती, पर कोविड ने दिखा दिया कि आप जितने मर्जी एडवांस हो जाओ, अगर नेचर के साथ आप किसी भी तरह की कुछ छेड़खानी करोगे तो जब नेचर आपको जवाब देगी वो आपके कंट्रोल से हमेशा बाहर जाएगा, ठीक है। तो मुझे एग्जैक्टली तो नहीं पता, पर जो डेथ का नंबर है जितना मुझे अंदाज़ा है वो शायद 37 लाख पे पहुंच चुका है ग्लोबल डेथ नंबर, ठीक है। सोचो अगर इतना ही है, 35 लाख से ऊपर तो है, इतना तो मुझे पक्का पता है, ठीक है। तो इतना जो बड़ा नंबर है दुनिया में, ठीक है, ये क्यों? क्योंकि एक ऐसी चीज़ थी जो हमारे कंट्रोल से बाहर निकल गई। तो बिल्कुल से आप लोग अटेम्प्ट करें, उसका सही आंसर है इंडिया, ठीक है। तो यूएस और ब्राज़ील के बाद इंडिया बन चुका है वो तीसरी कंट्री जहाँ पर तीन लाख डेथ हुई बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। मेरे पास यहाँ पर डाटा तो है, ये बिल्कुल अपडेटेड नहीं है, तीन दिन पुराना डाटा है। तो जिस दिन इंडिया की यहाँ पर तीन लाख से ज़्यादा डेथ का नंबर पहुँचा था, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर टोटल डेथ्स लिखी हुई है, ठीक है। ये जो डाटा ये मैंने वर्ल्डोमीटर से लिया है, तो अगर आपको भी दुनिया भर के केसेस देखने होते हैं तो आप वर्ल्डोमीटर सर्च करना आ जाएगा, ठीक है। दुनिया में सबसे ज़्यादा केसेस है यूएसए में, दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा केसेस है इंडिया में, तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा केसेस ब्राजील में। डेथ्स में यूएसए सबसे आगे, सेकंड नंबर पर ब्राजील, थर्ड नंबर पे इंडिया। फिर तो यहाँ बाकी सारी इन्फॉर्मेशन दी है, रिकवर कितने करके, एक्टिव केसेस, सीरियस क्रिटिकल कितने हैं, दस लाख की पॉपुलेशन में कितने केसेस हैं, दस लाख की पॉपुलेशन में कितनी डेथ्स थी। यहाँ पर इंडिया फिर भी काफ़ी कंट्रोल दिख रहा है। यूएस में हर दस लाख में ऑलमोस्ट एक हज़ार आठ सौ लोगों की डेथ हुई है। इंडिया में हर दस लाख पे दो सौ इक्कीस लोगों की डेथ हुई है, जो नंबर काफ़ी आप देख सकते हो कंट्रोल में है बाकी सारा जो कंट्रीज़ के मुकाबले, ठीक है। तो अभी भी हमारी कंट्री अगर सेकेंड वेव देखो 99.9% तो सेकेंड वेव अब लग रहा है कि कंट्रोल में आ चुकी है। अभी भी केसेस आ रहे हैं, पर अगर ये सेकेंड वेव भी ख़त्म हो जाए और वेव थ्री आने से पहले हम रिस्ट्रिक्शंस अच्छे से समझ लें और हम वैक्सीन बहुत ज़्यादा तेज़ कर दें, तो शायद वेव थ्री को हम यहाँ पर अवॉइड कर सकते हैं और बहुत सारे लोगों की जान बचाई जा सकती है। चलते हैं अपने सिक्स क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। Recently which of the following state government has launch the Hit Covid app to ensure regular monitoring and tracking of those COVID nineteen patients. Hit Covid app को कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने शुरू किया ताकि जो कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स हैं उनकी रेगुलरली मॉनिटरिंग की जा सके और ट्रैकिंग की जा सके? पंजाब, हरियाणा, असम या फिर बिहार? कोशिश करो। तो बिल्कुल सही रूपाली, आप क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का बिल्कुल सही बता रहे थे, इंडिया बन गई थी तीसरी कंट्री। अब सिक्स क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। हिट कोविड ऐप इनमें से किस स्टेट ने यहाँ पर शुरू की है? पंजाब, हरियाणा, असम या फिर बिहार? Recently, which of the following state government has launched the Hit COVID app to ensure regular monitoring and tracking of those COVID-19 patients? तो आप में से कोई इसको अटेम्प्ट नहीं करा तो मैं आपको बताता हूँ। ये जो हिट कोविड ऐप है ये शुरू की थी बिहार स्टेट ने, ठीक है। आपको एक न्यूज़ आर्टिकल भी दिखा देता हूँ। तो Bihar government launches Hit Covid app to ensure regular monitoring of COVID nineteen patients, ठीक है। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने सेवेंथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, which of the following web browser has decided to retire with effect from fifteenth of June 2020। 15 जून 2020 को दिए गए ऑप्शन में से कौन सा इंटरनेट ब्राउजर है जिसको कि यहाँ पर रिटायर कर दिया जाएगा, वो बंद हो जाएगा? Microsoft Edge, Firefox, Opera Mini या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। फिफ्टींथ ऑफ जून 2022 से 2022 से कौन सा इनमें से वो वेब एक्सप्लोरर है, वेब ब्राउजर है जो कि काम करना बंद कर देगा? Microsoft Edge, Firefox, Opera Mini या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर। तो अभी तक तो मैं देख रहा हूँ आप में से किसी ने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट नहीं किया। आ, सिमी इसको अटैम्प्ट करें, सिमी बोले इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, मतलब कि इंटरनेट एक्सप्लोरर, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर है, ठीक है। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर बंद हो जाएगा 2022 से और उसकी जगह आ जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एज, ठीक है। ये शुरू हो जाएगा जब इंटरनेट एक्सप्लोरर बंद होगा। तो आप देख सकते हैं Microsoft to retire iconic Internet Explorer on fifteenth of June 2022 और इसकी जगह पे क्या आ जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एज, ठीक है।
नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, name the newly launch educational technology startup by Hero group. तो हीरो ग्रुप ने यहाँ पर एक एडुटेक स्टार्टअप शुरू कर दिया, उसका नाम क्या है? हीरो टेक, हीरो विरड, हीरो एडू या फिर हीरो प्लस। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Newly launch educational technology startup by Hero group. Hero tech इसका नाम रखा गया, हीरो विरड रखा गया, हीरो एडू रखा गया या फिर हीरो प्लस। तो अभी तक तो आप ऐसे किसी ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, मैं आपको इसका सही आंसर बताता हूँ। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मतलब हीरो वीर, ठीक है। तो जो हीरो ग्रुप है आपको पता है बहुत फेमस ग्रुप है, टू व्हीलर बहुत बड़ा ब्रांड है। हीरो ग्रुप ने यहाँ पर एक एडुटेक स्टार्टअप शुरू कर दिया, इसका नाम है हीरो वीर, ठीक है। आगे चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा जा रहा है ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट आपको इंडिया में कहाँ पर मिलेगा? कनाडा, वेस्ट अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या फिर North America. The great Victorian desert is located in Canada, West Africa, Australia या फिर नॉर्थ अमेरिका। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, कहाँ पर आपको मिलेगा ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट। ठीक है, तो मैं आपको इसका सही आंसर बताता हूँ। ये जो ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट है ये आपको मिलेगा असल में ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया का एक बहुत ही बड़ा डेजर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट डेजर्ट है, इसका नाम है ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट। स्टूडेंट्स मैं आपको रिकमेंड करूँगा प्लीज़ आप लोग चेक कर लो कि कहीं आपकी वीडियो लैग तो नहीं कर रही, क्योंकि अगर आप पुराने क्वेश्चंस का भी आंसर कर रहे हो तो प्लीज़ इसको एक बार चेक ज़रूर कर लेना, ठीक है। कई बार क्या होता है वीडियो लाइव सेट जाती है और कुछ सेकंड्स या कुछ मिनट लेट होती है, तो ये आप कैसे चेक कर सकते हो, जो आपकी वीडियो है जहाँ पर जो बॉटम लेफ्ट कॉर्नर है वहाँ लाइव लिखा हुआ है, लाइव के साथ रेड कलर की डॉट जलनी चाहिए, अगर नहीं जल रही तो लाइट पे क्लिक करो वो लाइव हो जाएगा, ठीक है, साथ साथ में आप चलने लग जाओगे। तो सिमी अगर आप इसका आंसर अटेम्प्ट करो ऑप्शन नंबर सी, और अगर आदित्य आप इसका सी अटेम्प्ट करो सिक्स की जगह, तो दोनों आप सही अटेम्प्ट करो, ऑस्ट्रेलिया इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट या ऑस्ट्रेलिया कंट्री जो भी बोलना चाहो। टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा सोशल स्टडीज का, आपसे पूछा रहा है कि यूएसएसआर की डिसइंटीग्रेशन हो गई थी, मतलब यूएसएसआर टूट गया था 1981 में, यूएसएसआर या सोवियत यूनियन जो भी बोलना चाहो, तो कितनी कंट्रीज में टूटा था ये, ठीक है। क्या 15 कंट्रीज में अलग हुआ था, 10 में, 5 में, 25 में? With the disintegration of USSR in the end of 1991, 26 of December 1991 को टूटा था यूएसएसआर, कितने यूनियन रिपब्लिक से बना था ये? तो अदिति बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, मतलब 15। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर दो, इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर 15। तो टोटल 15 कंट्रीज से मिलकर बना था यहाँ पर यूएसएसआर या फिर सोवियत यूनियन। तो ये जो 15 कंट्रीज इसमें से सबसे बड़ी कंट्री तो पहले भी सबसे बड़ी थी रशिया, सोवियत यूनियन भी सबसे बड़ा था, आगे जाकर रशिया भी दुनिया की सबसे बड़ी कंट्री है। फिर यहाँ पर जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं, उसके अलावा यहाँ पर ये जो इनको क्या बोलेंगे ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज, ये सारी की सारी मेंबर्स होती है सोवियत यूनियन की। Russia, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Moldova, Georgia, Armenia, Azerbaijan war पे भी चले गए थे कुछ दिन पहले, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ये सब कंट्रीज होती थी मेंबर ऑफ यूएसएसआर।
ग्यारहवां क्वेश्चन है फाइनेंस का। ITR filing deadline, income tax return की फाइलिंग की जो डेडलाइन थी फॉर दी फाइनेंशियल ईयर 2020-21, उसको गवर्नमेंट ने दो महीने से बढ़ा दिया। अब नई डेडलाइन क्या है? Thirty first of July, thirty September, thirty first of August या फिर थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर। कोशिश करो कि आईटीआर फाइलिंग की जो नई डेडलाइन गवर्नमेंट ने सेट की है वो कौन सी है? Thirty first July, thirty September, thirty first of October या फिर थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त। ठीक है, तो मैं देख रहा हूँ अभी तक तो आप में से किसी ने इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट नहीं किया। जल्दी से कोशिश करो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट करने की कि जो आई I T R filing की डेडलाइन है फॉर दी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस, वो गवर्नमेंट ने दो महीने से बढ़ा दिया। नेक्स्ट डेडलाइन क्या है? इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है मैं आपको बताता हूँ, वो है ऑप्शन नंबर बी, मतलब कि थर्टी सितंबर, तीस सितंबर। तो अब थर्टी सितंबर यहाँ पर नेक्स्ट डेडलाइन रखी है गवर्नमेंट ने for income tax return filing. ठीक है, चलते हैं अब यहाँ देख सकते हैं news article, government extends financial year दो हज़ार इक्कीस I T R filing deadline for individuals till thirty September. चलते हैं स्टूडेंट्स अपने थर्ड पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे, इसके बाद हम पार्ट फोर को शुरू करेंगे। The Reserve Bank of India will transfer, ठीक है, how much amount of surplus to the central government for the accounting period of nine months ending thirty first of March दो हज़ार इक्कीस। तो आरबीआई ने रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट्स में कुछ सरप्लस पैसा, मतलब ये वो पैसा होता है जो आरबीआई ने कमाया होता है, पर क्योंकि आरबीआई प्रॉफिट नहीं रख सकती क्योंकि वो एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है, तो वो सारा पैसा गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देती है। आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कितनी अमाउंट आरबीआई ने ट्रांसफर करी है हमारी कंट्री के सेंट्रल गवर्नमेंट को। क्या आरबीआई ने सेवेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास ट्रांसफर किया, एटी थाउजेंड करोड़ के आसपास, नाइन्टी थाउजेंड करोड़ या फिर वन लाख करोड़ के आसपास? कितना पैसा ट्रांसफर किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हमारी कंट्री के सेंट्रल गवर्नमेंट को? तो आदिति बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, मतलब कि ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास। और अगर आप में से कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, मतलब एक lakh crore, almost rupees one lakh crore, to be exact rupees ninety nine thousand one hundred twenty two crore, इतना यहाँ पर ट्रांसफ़र किया है आरबीआई ने हमारी कंट्री के सेंट्रल गवर्नमेंट में एज सरप्लस। तो आप देख सकते हैं RBI to transfer rupees ninety nine thousand one hundred twenty two crore in this as surplus to the government of India. ठीक है, शुरू करते हैं स्टूडेंट्स अपने नेक्स्ट यहाँ पर पार्ट को। तो आई होप ये हमारा फोर्थ पार्ट है, फोर्थ या फिफ्थ में से कोई एक पार्ट होना चाहिए। क्वेश्चन है the headquarters of International Monetary Fund, IMF के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? Paris, France, London United Kingdom, Washington DC United States या फिर लॉजेन स्विट्जरलैंड। इनमें से कहाँ पर आपको हेडक्वार्टर्स मिलेंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के? कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। पेरिस, लंदन, वॉशिंगटन डीसी या फिर लॉसेन। तो आदिति बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि वॉशिंगटन डीसी। और अगर आप में से कोई इसको अटेम्प्ट करना चाहता है तो जल्दी से अटेम्प्ट कर सकता है कि आपको कहाँ पर हेडक्वार्टर्स मिलेंगे आईएमएफ के। इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही Aditi, Washington DC United States. तो International Monetary Fund MD managing director है Kristalina Georgieva, headquarters Washington DC United States, chief economist Gita Gopinath. ठीक है, आगे चलते हैं।
सेकंड क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, the headquarters of European Union, EU के हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? लंदन, यूनाइटेड किंगडम, लग्जमबर्ग, इसकी कैपिटल भी लग्जमबर्ग ही है, एम्स्टर्डम नीदरलैंड्स या फिर ब्रसेल्स बेल्जियम। इनमें से यूरोपियन यूनियन के हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे कहाँ पर? London, United Kingdom, Luxembourg, Amsterdam Netherlands या फिर ब्रसेल्स बेल्जियम। आदित्य बोले ऑप्शन नंबर डी, हरमन बोले ऑप्शन नंबर डी, आप दोनों बिल्कुल सही अटेम्प्ट कर रहे हो। बेल्जियम के कैपिटल ब्रसेल्स में आपको हेडक्वार्टर्स मिलेंगे यूरोपियन यूनियन के। थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिसने यहाँ पर वत्सला योजना शुरू करी है उन बच्चों के लिए जो अनाथ हो गए बिकॉज ऑफ कोरोना। तो ऑलमोस्ट 600 के आसपास हमारी कंट्री में ऐसे बच्चे थे जिनकी जो अनाथ हो गए क्योंकि उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई कोरोना वायरस की वजह से, ठीक है। तो वो कौन सी स्टेट जिसने वत्सला योजना शुरू करी ताकि जो बच्चे यहाँ पर ऑर्फन हो गए बिकॉज ऑफ कोरोना उनको हेल्प की जा सके? बिहार, उत्तराखंड, हरियाणा या फिर छत्तीसगढ़। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी, मतलब कि उत्तराखंड। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर दो। क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी उत्तराखंड। आपको एक न्यूज़ आर्टिकल दिखा देता हूँ। Uttarakhand CM declared Vatsala Yojana for children orphan due to corona, ठीक है, बिल्कुल सही। फोर्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, Which state chief minister has launch a mobile app Amrit Vahini? Amrit Vahini mobile application इनमें से कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर ने शुरू करी है? ये भी कोविड से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे आपको न्यूज़ आर्टिकल में बता दूंगा क्या काम करती है। मध्य प्रदेश, हरियाणा, बिहार या फिर Jharkhand. Which state chief minister has launch a mobile application Amrit Vahini? Madhya Pradesh, Haryana, Bihar या फिर झारखंड। तो अभी तक तो मैं देख रहा हूँ आप में से किसी ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, तो मैं आपको इसका सही आंसर बता देता हूँ। ये जो अमृत वाहिनी है, हरमन बोले ऑप्शन नंबर बी और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी झारखंड, ठीक है। तो Jharkhand launches Amrit Vahini app for online booking of hospital beds. आप देख सकते हैं झारखंड के जो सीएम है हेमंत सोरेन, उन्होंने यहाँ पर इस ऐप को शुरू किया है। चलते अपने फिफ्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, जो मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट है उन्होंने रिसेंटली लॉन्च करी है एक स्कीम, आपको स्कीम का नाम बताना है। इस स्कीम के अंदर सिटीजन्स को यहाँ पर अवार्ड दिए जाएंगे अगर सिटीजन्स यहाँ पर पेड़ लगाते हैं, ठीक है, ड्यूरिंग दी मानसून सीजन। अब मानसून में पेड़ लगाना सबसे बेस्ट है क्योंकि अगर तीन चार शावर अच्छे खासे मिल जाएंगे उस पेड़ को तो वो उसकी जड़ें वहाँ पर फाइनल हो जाएंगी, ठीक है, वो फिर बाद में उग सकता है। तो क्या इस स्कीम का नाम है? अविनाश, अक्षय, अभिप्राय या फिर अंकुर। मध्य प्रदेश की सरकार ने कौन सी स्कीम शुरू की है जिसके अंदर सिटीजन्स को यहाँ पर अवार्ड किया जाएगा अगर वो यहाँ पर ट्री प्लांटेशन में पार्टिसिपेट करते हैं? तो बिल्कुल सही आदित्य, फोर्थ का सही आंसर था झारखंड। फिफ्थ का आदित्य बोले ऑप्शन नंबर डी, हरमन बोले ऑप्शन नंबर डी, दोनों ने बिल्कुल सही अटेम्प्ट किया। अंकुर इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर। आपको दिखा देता हूँ एक news article, Madhya Pradesh government launches scheme to award people for planting trees, बिल्कुल सही।
सिक्स क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी, आपसे पूछा रहा है कि कौन सी कंट्री की मिलिट्री ने अरेस्ट कर लिया अपने प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को और डिफेंस मिनिस्टर को। क्या ऐसा हुआ है जाम्बिया, माली, इथोपिया या इरिट्रिया? अब ये क्यों किया ये मैं आपको बताता हूँ, पहले आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लो। वो कौन सी कंट्री है जिसकी मिलिट्री ने अपने प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर को यहाँ पर अरेस्ट कर लिया? जाम्बिया, माली, इथोपिया या फिर इरिट्रिया। क्यों किया ये, रीज़न क्या उसके पीछे, वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। ठीक है, तो अभी तक तो आप में से किसी ने इस क्वेश्चन, अच्छा हरमन बोले ऑप्शन नंबर ए मतलब जाम्बिया, अदिति बोले ऑप्शन नंबर बी मतलब कि माली। इसका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी माली। ठीक है, तो हुआ क्या, माली की जो मिलिट्री थी और माली की जो गवर्नमेंट थी उनके बीच में वैसे भी नहीं बनती थी। माली के कुछ, जो माली की मिलिट्री थी उसके कुछ इंपॉर्टेंट लोग थे जो गवर्नमेंट पे यहाँ पर पोजीशन पे बैठे हुए थे। गवर्नमेंट ने क्या किया, जो गवर्नमेंट के मतलब प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया, रीशफलिंग करी मिनिस्टर्स की, और जो मिलिट्री के रिप्रेजेंटेटिव्स थे उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोजीशंस नहीं दी, जिसके बाद जो माली की मिलिट्री थी उन्होंने यहाँ पर एक कू कर दिया, कू मतलब एक तरह से तख्ता पलट कर दिया। ठीक है, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को सबको अरेस्ट कर लिया। सेवेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ करंट अफेयर्स कैटेगरी का, which among the following vaccine dose does not yet feature in W H O emergency use listing. इनमें से वो कौन सी वैक्सीन है जिसको अब तक यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ इमरजेंसी यूज का स्टेटस नहीं दिया गया है? कोवैक्सीन, कोविशील्ड, साइनोफार्मा या जॉनसन जॉनसन। तो डब्ल्यू एच ओ भी यहाँ पर स्टेटस देता है, जिसको इमरजेंसी यूज का स्टेटस डब्ल्यू एच ओ दे दे, उसके बाद वो वैक्सीन को यहाँ पर जो कोवैक्स प्रोग्राम चल रहा है डब्ल्यू एच ओ है, जिसके अंदर डब्ल्यू एच ओ दुनिया भर की कंट्रीज को वैक्सीन भेजती है, मतलब इकोनॉमिकली वीकर कंट्रीज को भेजती है, उसके अंदर इस वैक्सीन को खरीदना शुरू कर देते हैं जिसको ये इमरजेंसी यूज़ का टाइटल दे दें। पर इनमें से कौन सी वो है जिसको इमरजेंसी यूज़ का इन्होंने स्टेटस नहीं दिया हुआ? कोवैक्सीन, कोविशील्ड, साइनोफार्मा या जॉनसन जॉनसन। तो आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, और पी मुथु बोले इसका सही आंसर होना चाहिए जॉनसन जॉनसन। इसका सही आंसर है option number A, Covaxin India वाली, जिसको कि भारत बायोटेक ने रिसर्च डेवलपमेंट भी किया और भारत बायोटेक इसकी मास स्केल पर प्रोडक्शन भी कर रही है। बाकी तीनों को यहाँ पर W H O emergency use का अप्रूवल दे चुका है। अब जो भारत बायोटेक है, हैदराबाद बेस्ड कंपनी, वो मान के चल रहे हैं कि इस साल के थर्ड या फोर्थ क्वार्टर में, ठीक है, तो थर्ड या मतलब आपको पता है एक क्वार्टर में तीन महीने होते हैं, तो इस साल के थर्ड या फोर्थ क्वार्टर में लोग मान के चल रहे हैं इनको यहाँ पर अप्रूवल मिल जाना चाहिए। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ इनको अप्रूवल दे देगा। एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है रिसेंटली टोटल लूनर इक्लिप्स हुआ था। टोटल लूनर इक्लिप्स मतलब अगर ये सन है और ये अर्थ है और मून अगर यहाँ है, तो जो मून है वो बिल्कुल जो सन से सनलाइट आ रही है, पर अर्थ की वजह से जो यहाँ अंधेरा होता है तो बिल्कुल अंधेरे में छुप गया यहाँ पर मून। तो total lunar eclipse recently visible था कब, मतलब विजिबल क्या, रिसेंटली देखा गया कब था ये? 26 of May, 27 of May, 28 of May, 29 of May. तो आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, हरमन बोले ऑप्शन नंबर ए। अगर और कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, मतलब 26 ऑफ मे, बिल्कुल सही।
पी मुथु आप भी बिल्कुल सही बता रहे हो, ट्वेंटी सिक्स ऑफ मे इसका बिल्कुल ही सही आंसर है। तो बहुत सारी चीज़ें हुई थी, देखो मैं आपको बताता हूँ। एक तो सुपर मून देखा गया था, एक यहाँ टोटल लूनर इक्लिप्स हुआ था और एक ब्लड मून देखा गया था, ठीक है, या फिर रेड मून। सुपर मून क्या होता है कि जब मून प्लेनेट अर्थ के सबसे ज़्यादा क्लोजेस्ट भी हो और फुल मून भी हो, ठीक है, तो वो सुपर मून हो जाता है। सबसे ज़्यादा बड़ा साइज में होता है, सबसे ज़्यादा ब्राइटेस्ट दिखता है मून। टोटल लूनर इक्लिप्स मैंने आपको बता दिया, जब सन और मून के बीच में अर्थ आ जाए और मून बिल्कुल अर्थ की जो छाया है उसमें चले जाए। और ब्लड मून में क्या होता है कि अर्थ के एटमॉस्फेयर से पास करती है सन की रेज और अर्थ के एटमॉस्फेयर की वजह से बाकी सारी जो लाइट्स होती है वो डिफ्रैक्ट होती है, सिर्फ रेड लाइट पहुंचती है मून तक और मून कुछ हद तक हमको लाल दिखना शुरू होता है। कल रात को भी थोड़ा सा लाल दिख रहा था, आज भी कोशिश करोगे तो आपको थोड़ा सा जो मून है उसमें रेडिश कलर दिख जाएगा, ठीक है। तो सुपर ब्लड मून, उसके अलावा partial lunar eclipse, total lunar eclipse, ये सब कुछ एक्सपीरियंस किया गया था ट्वेंटी सिक्स मई को। नाइन्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सोशल स्टडीज़ का। अच्छा क्वेश्चन है, इनमें से वो कौन सी कंट्री है जिसकी आयरन और स्टील की इंडस्ट्री तो ऐसे अच्छी खासी है, पर इनके पास रॉ मटेरियल अपना खुद का कुछ भी नहीं है। रॉ मटेरियल के लिए दुनिया की बाकी कंट्रीज पर डिपेंड करते हैं, इनको इंपोर्ट कराना पड़ता है raw material. Britain, Japan, Poland या फिर Germany. The iron and steel industries of which of the following countries are almost fully dependent on imported raw materials? तो जितना मैं देख पा रहा हूँ अब तक अटेम्प्ट किया है यहाँ पर, बिल्कुल सही रूपाली, आपने पिछले क्वेश्चन का ए आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट किया। इस क्वेश्चन का अब तक मैं देख पा रहा हूँ सिर्फ आदिति ने अटेम्प्ट किया। आदिति बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन बी, मतलब कि जापान, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर है। तो जापान एक ऐसी कंट्री है जिसका आयरन और स्टील का आउटपुट बहुत ज़्यादा है, पर ये जो भी आयरन और स्टील बना रहे हैं सारा बना रहे हैं यहाँ पर रॉ मटेरियल बाहर से इंपोर्ट करके। इंडिया से बहुत सारा आयरन और जापान इंपोर्ट करवाता है। टेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है दुनिया में सबसे बड़े ग्लेशियर्स, जो लार्जेस्ट ग्लेशियर्स है वो कौन से टाइप के हैं? Mountain glaciers, alpine glaciers, continental glaciers या फिर पेड माउंट ग्लेशियर्स। तो ग्लेशियर्स की बहुत तरह की टाइप होती है, उसमें से सबसे बड़े जो ग्लेशियर्स है दुनिया के वो किस टाइप के होते हैं? माउंटेन, एल्पाइन, कॉन्टिनेंटल या फिर पेड माउंट। तो आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए option number C continental. Harman बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर ए। इसका जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मतलब कि कॉन्टिनेंटल ग्लेशियर। आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे एंटार्क्टिका ये कॉन्टिनेंटल ग्लेशियर है, ग्रीनलैंड एक कॉन्टिनेंटल ग्लेशियर है। जो माउंटेन ग्लेशियर होते हैं आपको पता होगा, माउंटेन जो होता है उसके ऊपर जो यहाँ पर बर्फ जम जाती है उसको माउंटेन ग्लेशियर बोलते हैं। एल्पाइन ग्लेशियर्स क्या होते हैं, अगर इस माउंटेन में से एक बहुत बड़ा होल सा हो जाए, यहाँ काफ़ी सारी बर्फ जम जाएगी, एल्पाइन ग्लेशियर बन गया। और पेडमाउंट ग्लेशियर क्या होता है कि जब माउंटेन से ग्लेशियर एक तरह से नीचे गिरे और एक वैली में जाके बस जाए उसको बोलते हैं पेडमाउंट ग्लेशियर। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने इलेवेंथ क्वेश्चन पे, इसको डिस्कस कर लेते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, which of the following is incorrect with regard to the banks and their headquarters. तो यहाँ बैंक्स लिखे हुए हैं या उनके हेडक्वार्टर्स लिखे हुए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा गलत है, ठीक है, कौन सा ठीक से मैच नहीं किया गया। Allahabad bank Kolkata, Andhra bank Hyderabad, bank of India Mumbai या फिर नन। तो ए बी इसको सी है या और ये डी है, ठीक है, थोड़ा ए बी सी डी गलत हो गया। तो इनमें से वो कौन सा कॉम्बिनेशन है जो गलत है या फिर सारे ठीक है, नन इसका सही आंसर होना चाहिए। कोशिश करो उसको अटेम्प्ट करने की।
हरमन बोल रहे हैं कि इलाहाबाद बैंक के हेडक्वार्टर्स कोलकाता में नहीं है और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। Which of the following is incorrect with regard to the banks and their headquarters? Aditi बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर डी, इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर डी मतलब नन। नन इस क्वेश्चन का सही आंसर, मतलब ये तीनों के तीनों यहाँ पर सही कॉम्बिनेशन लिखे गए। चलते हैं स्टूडेंट्स हम फोर्थ पार्ट के आखिरी क्वेश्चन पे, इसके बाद पार्ट फिफ्थ और पार्ट सिक्स हमारा बचा हुआ है। क्वेश्चन है हमारा फाइनेंस कैटेगरी का, when the rate of inflation increases, inflation मतलब महंगाई दर, जब चीज़ों के प्राइसेस बढ़ने शुरू हो जाएं तो क्या होता है? Purchasing power of money increases, purchasing power of money decreases, value of money increases, purchasing power of money remain unaffected. Easy question है, खुद सोचो कि अगर महंगाई बढ़ने लग जाएगी तो क्या होगा, मनी के साथ क्या होगा। तो अभी तक मैं देख रहा हूँ हरमन ने अटेम्प्ट किया, हरमन बोल रहे हैं इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर, इसका सही आंसर बोल रहे हैं हरमन ऑप्शन नंबर बी, इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। तो जैसे जैसे महंगाई दर बढ़ेगा, जो मनी है, ठीक है, जो आपका कैश है, उसकी परचेजिंग पावर कम होती रहेगी, ठीक है। तो रूपाली आप बिल्कुल सही बता रहे हो, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। तो जैसे जैसे महंगाई दर बढ़ेगा, परचेजिंग पावर ऑफ मनी कम होती जाएगी। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने फिफ्थ पार्ट पे, ठीक है। तो इसके बाद एक और सिक्स पार्ट बचा हुआ है, फिफ्थ के बारह क्वेश्चन, सिक्स के बारह क्वेश्चन, ठीक है। फिफ्थ पार्ट का पहला क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, हुमायूं टॉम्ब आपको कहाँ पर मिलेगा, ठीक है। तो हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है, कोलकाता, सूरत, हैदराबाद या फिर न्यू दिल्ली। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। हरमन ने अटेम्प्ट कर दिया, हरमन बोल रहे ऑप्शन नंबर डी, आदित्य बोल रहे ऑप्शन नंबर डी। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। Where is Humayun's tomb located? इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो आपको मिलेगा option number D, New Delhi. तो न्यू दिल्ली इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर, ठीक है। तो हुमायूं टॉम्ब मतलब हुमायूं का जो मकबरा है आपको कहाँ पर मिलेगा, ये आपको मिलेगा न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसका जो आर्किटेक्ट था उसका नाम था मीरक मिर्ज़ा गयात, ठीक है। उसको बनाया गया था 1570 में। 1993 में यूनेस्को ने इसको एक हेरिटेज साइट का स्टेटस भी दे दिया। सेकंड क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, पासीघाट एयरपोर्ट आपको इंडिया के कौन सी स्टेट में मिलेगा? असम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर Chandigarh. Pasighat airport is situated in which state of India? Assam, Arunachal Pradesh, Sikkim या फिर चंडीगढ़। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी मतलब अरुणाचल प्रदेश। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे कि पासीघाट एयरपोर्ट आपको इंडिया की कौन सी स्टेट में मिलेगा, असम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर चंडीगढ़। इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी मतलब कि अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो पासीघाट एयरपोर्ट आपको एक जगह में मिलेगा जिस जगह का नाम भी है पासीघाट और ये अरुणाचल प्रदेश स्टेट के अंदर, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है सिविलियन पर्पज से भी और डिफेंस पर्पज से भी। थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, इनमें से वो कौन सी कंपनी है जिसको एक गिनीज टाइटल मिला है for the world's largest programming competition? दुनिया का लार्जेस्ट प्रोग्रामिंग कंपटीशन के लिए इनमें से किस कंपनी को एक गिनीज टाइटल मिला है? शॉमी, माइक्रोसॉफ्ट, डेल या फिर TCS, Tata consultancy services. कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Which company has won the Guinness title for the world's largest programming competition?
तो हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब टी सी एस। और अगर कोई अटैम्प्ट करना चाहता है तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर दो। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी मतलब कि टी सी एस मतलब Tata consultancy services. T C S Code Vita wins Guinness for world's largest computer programming competition. आप याद रख सकते हो कोड वीटा को भी। फोर्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी आपसे पूछा रहा है, which state has achieved first rank for implementing smart city mission scheme. Smart city mission scheme को इंप्लीमेंट करने के लिए पहला रैंक किस स्टेट को दिया गया? केरला, बिहार, गुजरात या झारखंड। में आपको थोड़ा ये भी समझा देता हूँ स्मार्ट सिटी मिशन है क्या। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Which state has achieved first rank for implementing smart city mission scheme? Kerala, Bihar, Gujarat या फिर झारखंड। तो अभी तक तो आप में से किसने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, तो मैं आपको इसका सही आंसर बता देता हूँ। इसका बिल्कुल सही answer option number D, Jharkhand state. ठीक है, तो न्यूज़ आर्टिकल भी दिखा देता हूँ। Jharkhand ranks first in implementation of smart city mission scheme. Smart city mission का ये भी आपको थोड़ा बता देता हूँ, बिल्कुल सही हरमन आप बता रहे हो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। स्मार्ट सिटी मिशन का ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारी कंट्री में जो अर्बन एरियाज है उनको डेवलप करने के लिए स्मार्ट सिटी मिशन को शुरू किया गया था 2015 में, और ये काम करता है under the ministry of housing and urban affairs, और हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर ने इसको लॉन्च किया था। चलते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने रिसेंटली एक memorandum of understand memorandum of understanding sign किया है किस स्टेट की गवर्नमेंट के साथ? National Health Authority has signed an MOU with the government of which state? Gujarat, Bihar, Kerala या फिर तेलंगाना। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। एनएचए ने साइन किया है यहाँ पर एक एमओयू कौन सी स्टेट के साथ? गुजरात, बिहार, केरला या फिर तेलंगाना। इस क्वेश्चन का मैं आपको सही आंसर बताता हूँ। इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर डी मतलब तेलंगाना। आपको दिखा देता हूँ। तो NHA signs MOU with Telangana government for the implementation of Ayushman Bharat PM Jan Arogya Yojana. ठीक है, चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर current affairs कैटेगरी का, which vaccine manufacturer has said its vaccine has been found to be hundred percent in preventing COVID nineteen among adolescents. वो कौन सी इनमें से वैक्सीन की कंपनी जिसने बोला कि एडोलसेंट्स में, ठीक है, जो एडल्ट्स होते हैं उसमें यहाँ पर हंड्रेड परसेंट तक ये जो पर्टिकुलर वैक्सीन है ये कोविड को रोक सकती है। मॉडर्ना, फाइजर, जॉनसन जॉनसन या फिर स्पुटनिक। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। इनमें से वो कौन सी फार्मास्यूटिकल कंपनी जिसने क्लेम किया कि हंड्रेड परसेंट तक वो प्रिवेंट कर सकते हैं कोविड नाइन्टीन अमंग एडोलसेंट्स। ठीक है, तो अभी तक तो मैं देख रहा हूँ आप में से किसी ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया, तो मैं आपको इसका सही आंसर बता देता हूँ। इसका जो बिल्कुल सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, मॉडर्ना। ठीक है, तो मॉडर्ना इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। चलते हैं अपने सेवन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा current affairs कैटेगरी का, किसको अपॉइंट कर दिया गया न्यू सीबीआई चीफ? तो सीबीआई के नए चीफ किसको अपॉइंट कर दिया गया? राकेश अस्थाना, वाईसी मोदी, सुबोध जायसवाल या फिर एस एस देसवाल। कोशिश करो स्टूडेंट्स, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि सीबीआई के नए चीफ, नए डायरेक्टर का नाम क्या है।
पी मुथु बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर सी मतलब सुबोध जायसवाल इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और अगर कोई आप से अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। इसका बिल्कुल जो सही आंसर है वो बता रहे हैं यहाँ पर पी मुथु और Aditi, option number C Subodh Jaiswal. तो पहले ये सीआईएसएफ के चीफ थे, अब इनको सुबोध जायसवाल को यहाँ पर सीबीआई, ठीक है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का चीफ यहाँ पर अपॉइंट कर दिया गया। चलते अपने एट्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। चाइना के एक साइंटिस्ट इनका नाम था युआन लोंगपिंग, आप इनको देख सकते हो। रिसेंटली ही पास्ड अवे, इनकी रिसेंटली डेथ होगी, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा जाने जाते थे किस चीज़ के लिए? हाइब्रिड ऑयल सीड्स के लिए, हाइब्रिड कॉटन के लिए, हाइब्रिड वीट के लिए या फिर हाइब्रिड राइस के लिए, ठीक है। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। आ, बिल्कुल सही पी मुथु आपने पिछले क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर अटेम्प्ट किया, इसका भी अटेम्प्ट करो कि चाइनीज साइंटिस्ट है युआंग लोंगपिंग, ये बहुत ज़्यादा जाने जाते थे चाइना में किस चीज़ के लिए? क्या इन्होंने बनाई थी hybrid oil seed, hybrid cotton, hybrid wheat या फिर हाइब्रिड राइस? इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है option number D, hybrid rice. देखो चाइना दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है राइस का, पर चाइना दुनिया का सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है राइस का। हाइब्रिड राइस के थ्रू इन्होंने अपनी प्रोडक्शन थोड़ी बढ़ाने की कोशिश करी, फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ पाया क्योंकि चाइना में डिमांड इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर हाइब्रिड राइस उगाया जाता है जिससे ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके। फिर भी चाइना को दुनिया भर से बहुत सारी कंट्री से चाइना को राइस इंपोर्ट कराना पड़ता है क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चलते हैं तो आप देख सकते हो न्यूज़ स्टूडेंट्स एक news article, China's father of hybrid rice Yuan Longping passed away. चलते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है सोशल स्टडीज़ का, आपसे पूछा जा रहा है the highest average salinity among the following seas is reported from. जैसे आपको पता है समुद्र का जो पानी है वो खट्टा होता है। पूरे दुनिया में जो ओशन है उनका अगर पानी देखो तो उसकी एवरेज सैलिनिटी मतलब खट्टापन निकलता है साढ़े तीन परसेंट। आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से जो वेरियस सीज के नाम लिखे हैं सबसे ज़्यादा खट्टा पानी किस सी का होता है? Dead Sea, Red Sea, Black Sea या मेडिटेरेनियन सी। तो सैलिनिटी के हिसाब से सबसे ज़्यादा इनमें से कौन सेलाइन है? Dead Sea, Red Sea, Black Sea या फिर मेडिटेरेनियन सी। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए मतलब कि डेड सी। और अगर आप में से कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो इस क्वेश्चन को जल्दी से अटैम्प्ट कर सकता है। इसका बिल्कुल ही जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए मतलब कि डेड सी। बिल्कुल सही आदित्य, बिल्कुल सही हरमन। डेड सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो आप देख सकते हो ये कंट्री ऑफ इसराइल, इसके बिल्कुल यहाँ पर आपको मिलेगा डेड सी। तो ये मतलब कि और किसी ओशन से जुड़ता नहीं है, ठीक है। बोलते हैं इसको सी है पर ये एक तरह से है एक लेक ही है, ठीक है। ठीक है सुन, चलते हैं अपने टेंथ क्वेश्चन पे, इसको डिस्कस कर लेते हैं। सोशल स्टडीज का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। जो इंफ्रारेड रेडिएशन आती है सन से प्लेनेट अर्थ की तरफ, उसको कौन एब्जॉर्ब करता है सबसे ज़्यादा? Carbon dioxide, water vapours, carbon dioxide and water vapours या फिर ओजोन। तो the infrared radiation by sun are strongly absorbed by carbon dioxide, water vapours, carbon dioxide and water vapours या फिर ओजोन। कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड।
बाकी लोग भी कोशिश करो। आदिति बोल रहे ऑप्शन नंबर ए मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, और इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड। चलते हैं अपने इलेवेंथ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है बैंक बोर्ड ब्यूरो, ठीक है, बीबीबी ने रिसेंटली रिकमेंड किया है कि जो बैंक ऑफ बड़ौदा के ईडी थे, जिनका कुछ नाम जैन है, ठीक है, इनको एमडी और सीईओ बना दिया जाए किस बैंक का? क्या इनको एमडी और सीईओ बना दिया जाए बीओआई का, ओरिएंटल का, यूसीओ का या फिर इंडियन बैंक? तो Bank Board Bureau has recommended Bank of Baroda's ED Mister Jain as MD and CEO of which bank? Bank of India, Oriental Bank, UCO Bank या फिर इंडियन बैंक। तो हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी मतलब कि इंडियन बैंक। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी मतलब कि इंडियन बैंक, ठीक है। आपको न्यूज़ आर्टिकल दिखाता हूँ। तो Bank Board Bureau recommends Bank of Baroda ED Jain for MD and CEO position at Indian Bank, ठीक है। तो बैंक बोर्ड ब्यूरो जो अपनी रिकमेंडेशन है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देता है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिकमेंडेशन को मान के जो भी पोजीशन होती है उसको यहाँ पर फाइनलाइज कर देती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो फिफ्थ पार्ट का हमारा आखिरी क्वेश्चन बचा है। इसके बाद हमारा सिक्स पार्ट, आखिरी पार्ट, और सिक्स पार्ट में बारह क्वेश्चंस और दो स्पेशल क्वेश्चन, बस फोर्टीन और क्वेश्चंस बचे हुए हैं। पांचवें पार्ट का आखिरी क्वेश्चन है, which of the following organisation issues the rule of global trade. तो ग्लोबल ट्रेड के रूल्स एंड रेगुलेशन इनमें से कौन इशू करता है? IMF, World Trade Organisation, Foreign Trade Organisation या फिर जी ट्वेंटी। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। हरमन बोले इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। आदित्य बोले ऑप्शन बी मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो डब्ल्यू टी ओ यहाँ रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करता है ग्लोबल ट्रेड के, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के, ठीक है। बिल्कुल सही रूपाली, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके साथ हम इस क्लास के आखिरी पार्ट पे आ गए हैं, सिक्स पार्ट। टोटल फोर्टीन क्वेश्चन है यहाँ पर, बारह क्वेश्चन तो आपने देख ही लिया कैसे हम करते हैं, दो स्टैटिक के, छः करंट के, दो सोशल, दो फाइनेंस, और बिल्कुल एंड में आपको दो स्पेशल मैप्स क्वेश्चन भी मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, the Dudhwa National Park is a national park situated in which Indian state. India की कौन सी स्टेट में आपको मिलेगा दुधवा नेशनल पार्क? गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। Dudhwa National Park is a national park in which state of India. तो आदित्य ने सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया। आदित्य बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब कि उत्तर प्रदेश, जो कि इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। तो यूपी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर आप देख सकते हो दुधवा नेशनल पार्क ये आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश स्टेट के अंदर। रूपाली बिल्कुल सही, उत्तर प्रदेश इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। चलते अपने सेकंड क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है हमारा स्टैटिक अफेयर्स कैटेगरी का, जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज जिसका नाम है हैंड इन हैंड, ये इंडिया की आर्मी कंडक्ट करती है किस कंट्री के साथ? मलेशिया, चाइना, श्रीलंका या इसराइल। तो hand in hand is conducted by which other country, किस कंट्री के साथ इस एक्सरसाइज को रखा जाता है? कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की, मलेशिया, चाइना, श्रीलंका या फिर इसराइल।
तो आदित्य ने अटैम्प्ट कर दिया, इसका सही आंसर आदित्य बोले होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी मतलब कि चाइना। और कोई अटैम्प्ट करना चाहता है तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर दो। इस क्वेश्चन का बिल्कुल जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी मतलब चाइना। तो hand in hand India conduct करता था चाइना के साथ, पर अब लग नहीं रहा कि काफ़ी लंबे टाइम तक ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी because of the relations between India and China. Third question, question है हमारा current affairs कैटेगरी, आपसे पूछा रहा है V I P E R, volatiles investigating polar exploration rover. ये एक मोबाइल रोबोट है जिसको कि लॉन्च किया जाएगा मून की तरफ, ठीक है, 2023 में। आपसे पूछा रहा है कि कौन सी कंट्री इसको लॉन्च करने वाली है, रशिया, जापान, इसराइल या यूनाइटेड स्टेट्स। तो आदित्य ने सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया, हरमन ने भी अटेम्प्ट कर दिया, और उसके अलावा अभी तक आदित्य और हरमन ने अटेम्प्ट किया। आदित्य बोले यूनाइटेड स्टेट्स लॉन्च करेगा वाइपर को, और हरमन बोल रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स। इसका बिल्कुल सही आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स मतलब नासा, नासा लॉन्च करेगा, ठीक है। तो NASA to send its first mobile rover to search for water on the moon in 2023, 2023, बिल्कुल सही। फोर्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है which state was the top recipient of foreign direct investment in India during the fiscal year 2020-21। 2020-21 का जो फाइनेंशियल ईयर था इसमें इंडिया के कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट रिसीव की गई? महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात या फिर केरला। तो आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब गुजरात। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब गुजरात। इसका बिल्कुल जो सही आंसर है वो option number C Gujarat state, ठीक है। तो आपको बता देता हूँ, गुजरात नंबर वन पे था, फिर यहाँ था महाराष्ट्र नंबर टू पे और कर्नाटका स्टेट नंबर थ्री पे। इन तीनों स्टेट्स में maximum amount of FDI receive की गई। फिफ्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है who among the following interacted with UN Secretary General Antonio Guterres in New York. India के वो कौन से मिनिस्टर थे जिन्होंने रिसेंटली यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरस के साथ एक मीटिंग करी न्यूयॉर्क में? तो क्या ये थे अनुराग ठाकुर, नरेंद्र मोदी, एन एस तोमर या फिर एस जयशंकर? तो जो मिनिस्टर इस टाइम पे यूएस की विजिट पे गए हैं वही मीटिंग करेंगे। तो आदित्य बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी मतलब एस जयशंकर। हरमन बोले ऑप्शन नंबर डी, पी मुथु बोले ऑप्शन नंबर डी, जो बिल्कुल ही सही आंसर है। हमारी कंट्री के external affairs minister S Jaishankar इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर है। तो ई एम मतलब external affairs minister S Jaishankar meets UN secretary general Antonio Guterres in New York, क्योंकि न्यूयॉर्क में हेडक्वार्टर्स है यूएन का। सिक्स क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि इनमें से वो कौन सी कंट्री है जिसने अनाउंस किया वो एक ग्लोबल पैंडेमिक रडार बनाएंगे। इसका काम क्या होगा? अगर दुनिया में कोविड का कोई नया स्ट्रेन आता है, कोई नया म्यूटेंट आता है और वो बहुत तेज़ी से फैल जाए, उससे पहले ये उसको ट्रैक करेंगे और उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे। तो ग्लोबल पैंडेमिक रडार बनाने का जो कंसेप्ट है इसने किसने शुरू किया है? इसराइल, फ्रांस, यूके या फिर चाइना। तो आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी मतलब कि यूके। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। और अगर आप में से कोई अटैम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटैम्प्ट कर सकता है।
तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, मतलब यूनाइटेड किंगडम। आपको दिखा देता हूँ मैं। तो UK launches plan for global pandemic radar to detect COVID nineteen variants, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि दुनिया सब कुछ कंट्रोल कर रही है और किसी एक कंट्री में कोई नया वेरिएंट आता है फिर से सब कुछ बंद हो जाए, ठीक है, ये ये रोकना चाहते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का। रिसेंटली डेविड बार्निया को अपॉइंट कर दिया गया हेड ऑफ मोसाद। आपसे पूछा रहा है कि मोसाद कौन सी कंट्री की नेशनल स्पाई एजेंसी है, ठीक है, यूके, यूएसए, इसराइल या फिर यूएई। कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। David Barnea has appointed as the head of Mossad. Which of the following nation spy agency is Mossad? UK, USA, Israel या फिर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, मतलब इसराइल। हरमन बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, मतलब इसराइल। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे कि मोसाद किस कंट्री की स्पाई एजेंसी है तो वो बता सकता है। इसका बिल्कुल ही सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मतलब इसराइल। तो इसराइल की जो, जैसे हमारे यहाँ पर रॉ है, इसराइल में मोसाद है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है मोसाद, बहुत सारी इन पर मूवीज़ बनी है और बहुत सारे जो इनके मिशन है उसके बारे में दुनिया भर में बात भी की जाती है, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन, क्वेश्चन है हमारा करंट अफेयर्स कैटेगरी का, आपसे पूछा रहा है कि मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम <clears throat> इसका नया नाम क्या रखा गया है? Major Dhyanchand international hockey stadium, Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium, Mahindra hockey international hockey stadium या फिर Shaheed Bhagat Singh international hockey stadium. क्या रखा गया नया नाम मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का? कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, हरमन बोले ऑप्शन नंबर बी, इसका बिल्कुल सही answer option B, Olympian Balbir Singh senior international hockey stadium. आप देख सकते हैं news article, Mohali international hockey stadium renamed after Balbir Singh senior. Ninth question देख लेते हैं इस क्लास का, सोशल स्टडीज का क्वेश्चन है। Island state of Australia, Australia की एक आइलैंड स्टेट है, उसका नाम क्या है? विक्टोरिया, क्वींसलैंड, तस्मानिया या फिर न्यू साउथ वेल्स। कोशिश करो इसको अटेम्प्ट करने की। तो जिस तरह से हमारे यहाँ पर अंडमान निकोबार, कुछ कुछ वैसा ही कंसेप्ट है यहाँ पर, ठीक है। तो आदित्य बोल रहे हैं इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, हरमन बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, इसका बिल्कुल सही answer option number C Tasmania. आपको दिखा देता हूँ एक मैप पे। तो ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया की various Queen Queensland, New South Wales, North Territory और यहाँ पर आपको मिलेगा तस्मानिया, ठीक है। तो एक ओशन स्टेट है ऑस्ट्रेलिया की, ठीक है, और सॉरी आइलैंड स्टेट है, और इसकी कैपिटल होबार्ट है। वैसे आपके इतना काम ही आएगा नहीं, ठीक है, क्या कैपिटल इसकी। बिल्कुल सही रूपाली, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही answer. Tenth question social studies का क्वेश्चन है, आपसे पूछा रहा है कि सबसे ऊंचे सैंड ड्यून्स कौन से डेजर्ट में पाए जाते हैं। सैंड ड्यून्स क्या होता है, जो मिट्टी, मतलब जब हवा चलती है तो हवा से जो मिट्टी है वो फॉर्मेशन लेने लग जाती है, तो एक सैंड ड्यून खड़ा हो जाता है। क्या सहारा डेजर्ट में सबसे ऊंचे सैंड ड्यून्स होते हैं, आटिकामा डेजर्ट में, कलहारी डेजर्ट में या फिर गोबी डेजर्ट में? तो सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिया हरमन ने। हरमन बोले सहारा डेजर्ट इसका सही आंसर होना चाहिए। आदित्य बोले इसका सही आंसर होना चाहिए सहारा डेजर्ट। और अगर कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। सबसे ऊंचे जो सैंड ड्यून्स है वो असल में आपको कौन से डेजर्ट में मिलेंगे? इसका बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सहारा, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा डेजर्ट है सहारा डेजर्ट, ठीक है। तो आपने देखा होगा ये होते हैं सैंड ड्यून्स। तो हवा जब चलती है उसकी जो हवा है उसकी फॉर्मेशन से ये सैंड है जो ये एक, एक तरह से एक शेप लेनी शुरू कर देती है, इसको सैंड ड्यून्स बोलते हैं। बिल्कुल सही रूपाली, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है।
चलते हैं स्टूडेंट्स इस क्लास के हमारे सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे, बस दो क्वेश्चन बचे हैं। फाइनेंस कैटेगरी का क्वेश्चन है, विच कंट्री, सॉरी नहीं सेकंड लास्ट नहीं, इसके बाद दो और क्वेश्चन स्पेशल वाले भी हैं, मैप वाले question. Which country was the largest source of foreign direct investment in India in the financial year 2020-21? 2020-21 में चंदर देखो जो गवर्नमेंट का मूड लग रहा है तो एग्ज़ाम तो होंगे, जितना मुझे समय लग रहा है, वो कैसे होंगे वो गवर्नमेंट अभी सोचेगी, पर एग्ज़ाम तो अब लग, लग रहा है होंगे। 2020-21 में वो कौन सी कंट्री है जहाँ से सबसे ज़्यादा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इंडिया में आया? चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स, सिंगापुर या थाईलैंड? तो अभी तक मैं देख रहा हूँ अदिति ने अटैम्प्ट किया, अदिति बोले इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए सिंगापुर। ठीक है, अदिति के हिसाब से सिंगापुर से सबसे ज़्यादा एफडीआई इंडिया आया। और कोई अटेम्प्ट करना चाहता हो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर दो, इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बस सी सिंगापुर। ठीक है, तो सिंगापुर से maximum foreign direct investment India आया था। सिंगापुर नंबर वन पे था, सेकंड पे यूएसए था और थर्ड पे यहाँ पर जो कंट्री उसका नाम था मॉरिशियस। ठीक है, बिल्कुल सही P Muthu, option number C Singapore इसका बिल्कुल ही सही आंसर है। चलते हैं स्टूडेंट्स हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है कि जो करेंसी है यूरो, उसको कब इंट्रोड्यूस किया गया था? क्या यूरो बनी थी फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999 में, फर्स्ट ऑफ जनवरी 2000 में, फर्स्ट ऑफ अगस्त 2001 में या फिर फर्स्ट ऑफ मार्च 2002 में? इनमें से किस साल यूरो करेंसी को इंट्रोड्यूस कर दिया गया था? ठीक है, कोशिश करो इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं आपको इसका सही आंसर, अच्छा आदित्य बोले ऑप्शन नंबर ए मतलब फर्स्ट ऑफ जनवरी 1999। और अगर आप में से कोई अटेम्प्ट करना चाहे तो जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर सकता है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है बिल्कुल C P Muthu option number A, first of January 1999 इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही सही आंसर है। ठीक है, तो आप देख सकते हो यूरो, तो यूरो को 27 यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज में से 19 कंट्रीज तो यूरो को अपनी ऑफिशियल करेंसी मतलब यूज़ करती है, बाकी जगह भी यूरो आराम से चल जाता है, तो पूरे यूरोपियन यूनियन में आप यूरो को यूज़ कर सकते हो। चलते हैं स्टूडेंट्स अपने स्पेशल क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन क्या है, आपको यहाँ पर इंडियन सिटी ढूंढनी है जिस पर डॉट लगाया गया, ठीक है। तो जिस जगह आपको ये लाल डॉट दिख रहा है ना, आपको बताना है यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडियन शहर है, कौन सा शहर है? तो मैं आपको नहीं बताऊंगा स्टेट कौन सी है, वो सब आप खुद देखो और बताओ कि यहाँ कौन सा बहुत इंपॉर्टेंट इंडियन सिटी आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो आदित्य ने अटेम्प्ट कर दिया, बाकी लोग भी कोशिश करो बताने की कि कौन सा बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी है जो कि आपको यहाँ पर मिलेगी, जहाँ आपका डॉट लगा हुआ है। I hope जो डॉट है आप उसको अच्छे से देख पा रहे हो। तो एक तरह से बिल्कुल इंडिया का जो सेंटर पॉइंट ठीक है बनता है, वहाँ पर ये एक तरह से डॉट लगा हुआ है। इसका जो बिल्कुल ही सही आंसर है वो है ऑप्शन, ऑप्शन तो चलो नहीं, बिल्कुल सही आदित्य, ग्वालियर। तो मध्य प्रदेश में जो ऊपर ये जो रीजन है ना रेवाला, यहाँ पर आपको मिलेगा ग्वालियर। ठीक है, बिल्कुल सही। चलते हैं स्टूडेंट्स इस क्लास के हमारे आखिरी क्वेश्चन पे। आप देख रहे हो एक डॉट, आपको बताना है ये जो डॉट जहाँ लगा हुआ है ये कौन सी इंपॉर्टेंट सिटी है, कौन सा इंपॉर्टेंट शहर है जहाँ ये डॉट आप देख पा रहे हो।
तो कौन सी स्टेट में है वो सब चीज़ें आप मतलब देखो और उसके बाद बताओ कि कौन सी इंपॉर्टेंट सिटी है जहाँ पर ये डॉट लगा हुआ है। अदिति अटेम्प्ट करें इसको, अदिति बोले इसका सही आंसर होना चाहिए पुणे, ठीक है, जो कि महाराष्ट्र में आता है, इसका बिल्कुल सही आंसर है पुणे। तो महाराष्ट्र की सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट सिटी आफ्टर मुंबई और बहुत टाइम तक इंडिया में सबसे ज़्यादा केसेस कोरोना के पुणे से आते रहे, पुणे इसका सही आंसर था। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं आपको जल्दी से बता दूं, अगर आप लोग मेरा टाइम टेबल देखना चाहो तो यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे डेली Current affairs की क्लास में मंडे टू सैटरडे रोज़ सुबह लेता हूँ 10 से 11, आप इस क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चन और बहुत सारी न्यूज़ हम इस क्लास में करते हैं। मंडे शाम को होती है हमारी साढ़े सात से आठ स्पेशल मैथ्स की क्लास Question/Answer के साथ। ट्यूसडे शाम को सात से आठ होती है six months revision class category wise question answer के साथ। फ्राइडे शाम को सात से साढ़े आठ होती है फुल वीक Current Affairs की रिवीजन Question/Answer के साथ, जो भी हम कंडक्ट कर रहे हैं। और फ्राइडे दोपहर को तीन से साढ़े तीन होती है twenty best question of banking economy. ये आज दोपहर को क्लास हो चुकी है। अगर आप इसकी वीडियो देखना चाहते हो तो wifistudy bank exam पे आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी। उसके बाद स्टूडेंट्स, अगर आप लोग अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे एक्टिव हो तो Abhinav Joshi नाम से मेरी प्रोफाइल है, मुझे फॉलो कर सकते हो। जो भी क्लासेस मैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर लेता हूँ आपको उसका लिंक मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपको क्लास की PDF चाहिए तो wifistudy bank exam Telegram channel से आपको क्लास की PDF मिल जाएगी। उसके बाद स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग परचेज करना चाहो बैंकिंग एग्जाम की सब्सक्रिप्शन तो ये ड्यूरेशन के हिसाब से ये प्राइजेस पे आपको सब्सक्रिप्शन अवेलेबल हो जाएगी। अगर आप Referral Code यूज़ करते हो ABHI50 तो आपको एडिशनल यहाँ पर टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। तो अगर कोई भी कोर्स परचेज करना चाहो अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से किसी भी ड्यूरेशन के लिए, इस Referral Code को यूज़ करना मत भूलना। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसके साथ इस क्लास में जितना भी क्वेश्चंस मुझे कवर करने थे मैंने कवर कर लिए हैं। आई होप आपका जो पूरा वीक है, पिछले सैटरडे से लेकर फ्राइडे तक का पूरा वीक यहाँ पर कवर हो चुका है, रिवाइज हो चुका है। अगर किसी को कोई डाउट है आप अपने डाउट को पूछ सकते हो। मेरी तरफ से जितना मुझे यहाँ कवर करना था वो कवर होता है। और thank you P Muthu, I hope कुछ आप अच्छा ही लिख रहे होगे, मुझे तो नहीं पढ़ना आता, तो मुझे तो ये भी नहीं समझ लग रहा आप ये लैंग्वेज कौन सी अगर बता सको, क्या ये तमिल है या फिर ये कन्नड़ है। चलो ठीक है, तो thank you students, thank you for watching this video and have a very successful day. तो नहीं, अब have a very successful night. कल सुबह हमारी दस से ग्यारह बजे वाली क्लास है, आई होप मैं आप सबको वहाँ पर उस क्लास में देखूँ। Thank you for watching and have a very successful day. Good night. Tamil है, चलो ठीक है। पी मुथु, अगर आपको, अगर आप लगाना चाहो तो कल सुबह ज़रूर आप दस से ग्यारह बजे वाली क्लास लगा के देखना, बहुत सारी न्यूज़, बहुत सारे क्वेश्चंस को कवर करते हैं। Thank you, good night everyone.